नमस्कार आप देख रहे हैं बिस तक मैं हो रजट देव गन अज हफ़ते के पहले कारोबारी सेत्र में बजार एक सीमित दारे में कामकाज करता हो नजराया अमरिकन मार्केट से संकेत बहुत बढ़िया थे टाचिंग डिस्टेंस पे ये डाउ जून्स वहाँ पर और अच्छी तेज़ गई साथ बंद हुए थे अमरिकन मार्केट लेकिन आज एशिया बजारों में जातर बजार थे छुट्टी पे गिफ्ट भी बता रहा था कि 60 से 70 पॉइंट की तेज़ी बन सकती है उतनी तेज़ तो नहीं खुले 25,406 के लेवल पे ओपन हुए 25,445.7 ये आज तक का उच्छतम स्तर बजार ने ओल टाइम हाई लेवल छू लिया था लेकिन ये सारा एपिसोड शुरुवाती सत्र का ही है उसके बाद एकदम से बजार जूल गया एक दारे में फस गया और आज के दिन का लो है 25,336 क्लोजिंग आईए 25,383 के लेवल की 27 पॉइंट के गेंज के साथ निफ्टी बंद हुआ है निफ्टी बैंक 215 अंको के उच्छाल के साथ 52,153 के लेवल पे बंद हुआ है रेंज बाउंड बॉमेंट देखने को मिल रही थी मार्केट पे बैंक निफ्टी निफ्टी के मुकाबले जादा आउट परफॉर्म कर रहा था सेंसेक्स 97 अंको के भड़त के साथ 82,988 के लेवल पे हुआ है बंद लेकिन आज जो बजार का हाइलाइट पॉइंट था वो था बजाज हाउसिंग फनांस की लिस्टिंग मच अवेटेड लिस्टिंग थी और जैसे यह शेयर लिस्ट हुआ वैसे गदर मचा दिया जैसे की expectation थी कि जो response बजाज housing finance के IPO को मिला है तो listing बहुत ही अच्छे premium के साथ होगी उसी तर्च पे listing हो गई issue price था 70 रुपे 150 रुपे पे खुल गया सीधा याने की 114% premium के साथ उसके बाद थोड़ा सा उठापटक देखने को मिली लेकिन surrender करने को बिलकुल तरिया नहीं था institutional appetite बहुत जादा stock के लिए और stock और तेज हो गया 165 के level पे पहुँचते ही अपने opening price से 10% उपर जाते ही circuit लग गया लेकिन issue price से देखोगे तो 135.7% के return बजाज housing finance ने debut पे दिया आप कह सकते हैं stock महंगा है लेकिन जो है वो है बजार पे demand इतनी strong देखने को मिली कि stock में आज के सेतर में 10% का upper circuit freeze हुआ ही यह stock advances थे nifty के 26 गिरने वाले थे 24 लेकिन सबसे तेज वा वो था NTPC 0.5% उपर फिर JSW Steel और Hindalco जैसे stocks तेज हो गए metal stocks में traction पिछले कुछ दिनों में अच्छा देखने को मिल रहा है शीराम finance, L&T यह कुछ इसे stocks थे जहां पर सवा 1% से 0.5% की चाल बने निफ्टी losers में बजाज finance अब देखिए यह irony है कि बजाज housing finance तो आज के सत्र में upper circuit पे खड़ा है लेकिन जो parent है बजाज finance, बजाज fincer दोनों stocks में आज के सत्र में गिरावट देखने को मिली है FNO gainers में Dixon 7% से जादा की चाल इस stock पे देखने को मिली MCX India सवा 5% उचला, Nalco 4% उचला, Biocon हिंद copper जैसे stocks में आज के सत्र में आक्शन तेज था FNO losers में LIC housing finance को पाएं गया 6% नीचे, housing finance कंपनिया आज बजाज housing finance की listing वाले दिन तूट गई है तो LIC housing सबसे जादा पिटा है आज, इसके लावा बिरला soft 4% नीचे, गोदरेज properties 4% नीचे, बजाज finance और canfin homes दोनों ही stocks पे आज जबर्दस गिरावट देखने को मिली Midcap Gainers में एक stock है, जो record highs पे पहुचा और जोड़दार breakout दिखा के गया वो था BSC Limited, 18% से ज़ादा की चाल इस stock पे देखने को मिली फिर Godfrey Phillips, 20 सितंबर को है बोर्ड बैठेक जिसमें bonus issue पे विचार करेगी company और उसमें भी एक share पर दो bonus share जारी करने के उपर विचार है तो आप यह समझे, यह stock लगातार focus में है, 12% की तीजी तो आज ही दिखा गया है, पिछले कुछ दिनों से लगातार चड़ता structure है Galaxy Survectants 9% चड़ा, Global Spirits 8% चड़ा, Adani Green 7.5% उपर, Surya Roshni 7.5% चड़ा है, Lloyds Engineering 7.5% उपर, Triveni Engineering, Kalamandir, LT Foods, Thermax जैसे stocks में 6.5% से 7% की तेजी आए Mid Cap Losers में आपको financial stocks जादा दिखाई देंगे, उसमें भी PNB Housing Finance और LIC Housing 6% से 6.5% का गोता लगा गए इसके लावा Ajanta Pharma 5% नीचे आगया, Ionox Wind 4.5% गिरा, Emami, M-Tanel, Vector Food जैसे stocks में मुनाफ़ा वसूली देखने को मिली Sector Specific, Metals में खरेदारी जादा देखने को मिली, जिसमें Nalco, Hind Copper, JSW Steel करीब पौने 2% से 4% चड़ गए, Hind Alco और JSPL भी 1% से 1.5% उचल गए Private Banks जादा तेज हैं, PSU Banks के मुकाबले, और इसी के कारण वच आपको Nifty Bank लगातार चड़ता दिख रहा है अभी Market में ICIC Bank 1% उपर, Access Bank 1% उपर, Kotak Bank आदा फीजदी उपर, लेकिन गिरे भी हैं, City Union Bank और Bandhan Bank में मुनाफ़ वसूली देखने को मिली Media Stocks में TV 18 Broadcast, Network 18, 3% से 4% चड़ गए, Sun TV, Hathway, PVR, Inox, Nazara, 1.5% से 1.5% चड़ गए Financials का तो दिन ही खराब था, उपरिस तो पर मुनाफ़ वसूली हुई है, बजाज Housing Finance की लिस्टिंग वाले दिन LIC Housing Finance 6% नीचे, बजाज Finance 3% नीचे, बजाज Finance 2% नीचे, इसके लाबा PFC, REC, SBI, Life, ICI से प्रूब, इन सब स्टॉक्स में दबाव देखने को मिला FMCG में कहीं खुशी कहीं गाम, जो चड़े हैं उसमें Radico 4% उपर, Marico 2% उपर, बलरामपुर, चीनी, MacDowell, UBL, 1.5% से 2% चड़ गया, कोलगें भी 1% चड़ गया, लेकिन जो गिरे हैं वो है वरुन बेवरिजे, 3.5%, गोद्रेज, कंज्यूमर और HUL जैसा दिगज, आज 2% नीचे था, अब आगे क्या होगा, देखें कल से FOMC की दो दिवसिय बैठक शुरू हो रही है, ये Policy Decision आएगा, 18 सितंबर को, भारत के समिनोसार देर रात को, तो American Markets तो फिर जूल रहे होंगे उस समें, 18 सेप्टेंबर को, लेकिन हमारे बजारों पर impact पढ़ेगा, निफ् 13 सेप्टेंबर को, गुरुवार को, और तमाम Asian Markets पे impact पढ़ेगा, तो ये जो अब crucial एक event के सामने खड़ा है market, तो आप ये समझे, एक तुफान से पहले शांती है, और बजार बिलकुल एक सीमित दारे में भज़ गया है, पिछले दो trading session से, कोई भी बड़ी तेजी आ रह हो ली है, और intraday trades लेने बहुत मुश्किल हो रहे है, आपके पास portfolio में BSE Limited जैसे stocks थे, तो बहुत ही अच्छा return दे गए, Godfrey Phillips वाले जैसे stocks बहुत ही अच्छा return दे गए, लेकिन कुछ चुनिंदा stocks में खरेदारी definitely देखने को मिल रही है, इस समय मार्केट में, अब US Fed का decision जादर जानकारे मान के चल रहे हैं कि यह होगा कि 25 basis points का cut इस बार होगा, लेकिन उसके बार दो policy और आनी है इस साल, तो US Fed Chair Jerome Powell के commentary बहुत important होगी इस बार कि वो future interest rate outlook के ओपर क्या tipणी करते हैं, बजार उसको बहुत closely watch करेगा, US markets की चाल पर पहनी नजर है, फिर दो central banks और है जो Qatar में, वो है Bank of Japan और Bank of England, इन दोनों की भी policy इसी हफते आनी है, तो तीन बड़े central banks के policy decision से पहले बजार सरपर दोड़ जाया, ऐसा हो नहीं सकता है, तो बजार में consolidation देखने को मिल रही है, अब एक range में तो है, लेकिन ये भी समझ में आता है कि जहाँ पर अभी आप खड हैं, call writers थोड़े जादा aggressive दिखते हैं, higher side पे इसले बजार जा रहा है, थोड़े profit booking हो रही है, लेकिन put writers हिल नहीं रहे हैं, कोई भी dip आ रही है, तो फिर निचले सुरों से खरदारी भी दिख रही है, इसी के लिए 25-250, 25-200 का level जो होगा, बजार के लिए बहुत ही support की तरह act करेगा, higher side पे obviously अभी तक आप 25-450 के उपर convincing नहीं निकल नहीं पायो, तो ये level एक resistance की तरह act कर सकता है, कुछ resistance levels अभी आप note कर लीजे, 25-450, 25-530, 25-590, ये important resistance levels रहेंगे market के लिए, और जैसे बताया कि crucial support level रहेगा, 25-300, 25-250, लेकिन इस बार, निजी बैंकों में जादा ख दिखाई देरी है, bank nifty relatively, पिछले दो trading session से, nifty के मुकाबले तेज चल पड़ा है, तो बजार में गिरावट का मौका है, और अब nifty bank के resistance level है, वो है 52,340 और 52,550, ये important resistance levels रहेंगे, और ऐसा लग रहे है कि 52,5900 के zone को protect करने की कोशिश करेगा, nifty bank, तो थोड़ा, असमंजस क स्थिती होगी, ये बजार प्रूफ कर रहा है, एक consolidation वाला phase इसलिए, क्योंकि एक बहुत बड़े event के पहले आप trade कर रहे हो, तो overnight positions थोड़ी हलकी रखेगा, और अगर कोई leverage position बनाए तो उतनी capacity, जितनी आपकी capacity लाओ कर रहे हो, उसी अनुपात में बनाएगा, बहुत मोट कोटी leverage position इसमें बजार में बनाने की बिल्कुल सला नहीं होगी, long term investors के लिए कोई भी dip एक buying opportunity है, और interest rate cut का scenario market में अब develop हो सकता है, तो अभी market का trend है positive और dips में position add करने के सला, लेकिन position sizes अपने control में रखेगा, बिस्तक आपके लिए लाया है premium membership program, जहां आपको मिलेंगे कई सार जिन में market newsletter, live chat पर आपके सवालों के सबसे पहले जवाब, market outlook, weekend पर market scan, anchors के साथ chat और भी बहुत कुछ, इस premium subscription में तीन तरह के plans है, silver, gold और platinum, जिनके शुरुवात मात्र 119 रुपे महिने से होती है, इससे जुड़ना भी बेहदासान है, बिस्तक के YouTube चैनल पर जाए, join बटन पर क्लिक करें और अपना plan सिलेक्ट करें, बस बन गए, आप हमारे premium member